नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Study Foundation यूट्यूब चैनल पे Assam higher secondary TET pedagogy series में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे Teaching Devices के बारे में। एक क्लास नंबर 15 है, बाकी क्लास भी देखना चाहते हैं तो आपको आई बटन पर लिंक आ रहा होगा, वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का क्लास को। सबसे पहले हम लोग जानते हैं डिवाइस का मतलब क्या होता है। Device is a plan, scheme और trick invented for purposeful effective teaching and purposeful learning. तो डिवाइस क्या है, एक प्लान है, ट्रिक है जो कि टीचर अपना टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान यूज़ करते हैं इफेक्टिव टीचिंग और लर्निंग करने के लिए, ठीक है। The teaching device are those which a teacher expected to use while conducting the class for lesson for first time. तो Teaching Device क्या है, टीचर यूज करने, यूज़ करते हैं जब भी लेसन, कोई लेसन, नया लेसन शुरू करते हैं तो उस समय Teaching Device को का यूज़ करते हैं, ठीक है। Define device, device may be employed with one method. एक मेथड में अलग अलग डिवाइस का यूज़ किया जा सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं, लेक्चर मेथड में हम लोग क्या यूज़ करते हैं, एक्सप्लेनिंग यूज़ करते हैं, इलस्ट्रेशन, असाइनमेंट, डिस्कशन, ये सब हम लोग लेक्चर मेथड में यूज़ करते हैं। तो यहाँ से ये समझ में आया कि एक मेथड में अलग अलग डिवाइस यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से ये समझ में आया कि Teaching Devices एक टीचर के, टीचर के यूज़ करने के लिए एक प्लान है, स्कीम है और ट्रिक है जो कि टीचर अपना टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में यूज़ करते हैं, ठीक है। हम लोग अब तो समझ चुके हैं Teaching Devices क्या है। अब हम लोग जानते हैं इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसको क्यों यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है, it is use to teach more thoroughly so that children can retain for longer period of time. इसको यूज़ करके टीचर पढ़ाते हैं तो बच्चे जो सीखते हैं उसको बहुत लंबे समय तक याद रख सकते हैं, ठीक है। स्टूडेंट इसको बहुत लंबे तक, समय तक याद रख सकते हैं। नेक्स्ट, इसका प्रॉफिट क्या है, use to teach quickly due to which syllabus can be cover in a given time. इसको क्या किया जाता है, बहुत जल्दी क्विकली टीच करने से syllabus जो है टाइमली कंप्लीट हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, इसको यूज़ करने से क्या होता है, इंटरेस्ट को सस्टेन किया जा सकता है, इंटरेस्ट को डेवलप किया जा सकता है पीपल्स में, ठीक है। नेक्स्ट, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, device helpful in bringing something new into simplified form. यानी कभी कभी देखते हैं कोई भी कॉम्प्लेक्स चीज़ होता है जो फर्स्ट टाइम यूज़ किया जाता है तो फर्स्ट टाइम पढ़ाने में वो कॉम्प्लेक्स होता है, लेकिन हम लोग Teaching Devices यूज़ करके उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंप्लीफाइड फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब इंपॉर्टेंस रहा Teaching Devices के बारे में। अब हम लोग जानेंगे different types of, uh, teaching device है। तो जनरली दो टाइप का, uh, डिवाइसेस होता है, टीचिंग डिवाइस होता है। तो सबसे पहले होता है नेचुरल डिवाइस और दूसरा होता है आर्टिफिशियल डिवाइस। नेचुरल डिवाइस किसको बोलते हैं हम लोग जानते हैं। तो नेचुरल डिवाइस क्या है, natural device are those where learning is by product of direct experience. Natural device वो डिवाइस है जहाँ पर लर्निंग क्या है, बाय प्रोडक्ट है जो कि डायरेक्ट एक्सपीरियंस से होता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं, आउटडोर वर्क हो गया, एक्सकर्सन हो गया, ये सब क्या है, नेचुरल डिवाइस है। नेक्स्ट आर्टिफिशियल डिवाइस क्या है, artificial device are oral communication through which explanation, illustration, narration, questioning, यानी जो ओरल कम्युनिकेशन होता है वो सब क्या होता है, आर्टिफिशियल डिवाइस होता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले हम लोग जानेंगे नेचुरल डिवाइस में एग्जाम्पल क्या क्या इसका टाइप है। तो सबसे पहले देख सकते हैं स्कूल नेचुरल डिवाइस है, एक्सकर्सन नेचुरल डिवाइस है, फील्ड ट्रिप नेचुरल डिवाइस है, आउटडोर वर्क, यह सब क्या है, नेचुरल डिवाइस है। यानी जो नेचुरली प्राप्त है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेचुरल डिवाइस। इसका एग्जाम्पल आपको याद रखना है, एग्जाम में कभी भी पूछ सकते हैं।
नेक्स्ट हम लोग जानेंगे आर्टिफिशियल डिवाइस। तो आर्टिफिशियल में सबसे पहले नरेशन के बारे में जानते हैं। तो नरेशन, नरेशन मतलब क्या होता है? नरेशन भी एक इंपॉर्टेंट Teaching Device है जो कि कम्युनिकेशन में यूज़ किया जाता है। In subject like history, literature and descriptive geography, narration can be use as one of the most effective device. जैसे कि ये सब्जेक्ट हिस्ट्री हो गया, लिटरेचर हो गया, जियोग्राफी हो गया, इसमें नरेशन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। It help the children to learn quickly by making subject matter. ये क्या करता है, जो, अ, कोई भी चीज़ होता है उसको सीखने में बहुत जल्दी सीखा जा सकता है और उसको इंटरेस्टिंग के, इंटरेस्टिंग वे में सीखा जा सकता है, और जिसको हम लोग, अ, बच्चे लोग क्या कर सकते हैं, याद कर, करके बहुत लंबे समय तक रख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है illustration. Illustration means verbal और concrete material which are use to make understanding quite clear, interesting and comprehensible. तो इलस्ट्रेशन क्या है, कोई भी, अ, इलस्ट्रेशन मतलब होता है वर्बल या फिर कोई भी कॉन्क्रीट मटेरियल जो कि टीचर यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि कोई भी चीज़, अ, सिखा हुआ चीज़ को क्या कर सकते हैं, क्लियर, इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, ठीक है। Here teacher explain certain fact phenomenon by means of certain aid material in verbal और कॉन्क्रीट फॉर्म। तो यहाँ पे टीचिंग एड्स का टीचर यूज़ कर सकते हैं इसमें इलस्ट्रेशन अच्छा करने के लिए, ठीक है। इट मेक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया, और ये क्या कर सकता है, जो भी एब्स्ट्रैक्ट आइडिया होता है उसको कॉन्क्रीट फॉर्म में बना सकता है, कन्वर्ट कर सकता है, ठीक है। Make the task of teaching learning easy and interesting, और इसके बदौलत क्या हो सकता है, टीचिंग लर्निंग एजी भी हो सकता है और इंटरेस्टिंग भी हो सकता है। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे एक्सप्लेनेशन। एक्सप्लेनेशन इसको तो समझाने का जरूरी नहीं होता है। एक्सप्लेनेशन मतलब क्या होगा, explanation means to make idea, concept, event और एक्शन क्लियर, ठीक है। तो समझ में आ चुका होगा। तो ये सब क्या है, आर्टिफिशियल डिवाइस में आता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चनिंग भी है, क्या है, ये भी आर्टिफिशियल डिवाइस है, इसको आपको समझाना, समझाना नहीं होगा, क्वेश्चनिंग मतलब समझ गए हैं। और आंसरिंग जो होता है ये भी आर्टिफिशियल डिवाइस है। टेक्स्ट बुक भी क्या है, आर्टिफिशियल डिवाइस है। होमवर्क भी क्या है, आर्टिफिशियल डिवाइस है। टीचर्स डायरी क्या है, आर्टिफिशियल डिवाइस है। लाइब्रेरी, म्यूजियम, इवेल्युएशन, ये सब क्या है, आर्टिफिशियल डिवाइस है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग पढ़ सकते हैं, उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा और नाम से भी समझ में आ रहा है, तो एक्सप्लेनेशन का कोई जरूरी नहीं समझता हूँ मैं, ठीक है। तो ये सब रहा आर्टिफिशियल डिवाइस के बारे में। अब तक हम लोग Teaching Device क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ Teaching Device क्या है, उसके बाद डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिवाइसेस क्या होता है, उसका इसका डिवीजन भी हम लोग देखें, नेचुरल और आर्टिफिशियल। तो एग्जाम में आपको क्वेश्चन यहीं से आएगा, इस टॉपिक से आया तो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। इस वीडियो का pdf भी पा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, और इस, इस पे जितना भी MCQ बन सकेगा उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे बहुत अच्छी तरह से, क्योंकि टॉपिक हम लोग कंप्लीट हो जाएगा तो हम लोग MCQ करेंगे तो हम लोग का कॉन्सेप्ट जो है बहुत अच्छी तरह से रिटेन हो सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Thank you so much.